हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, की हालचाल, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज फिर मैं आपके सामने नई जड़ी बूटी की देसी श्रृंखला में आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। दोस्तों, देख लीजिए, पहचान लीजिए, ये मैं आपको जो दिखाने जा रहा हूँ देसी जड़ी बूटी, इसका नाम है भृंगराज। भृंगराज जो है बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो सकता है दोस्तों। आपको यदि इसके बारे में आप जो है पूरी जानकारी, पूरी वीडियो देखेंगे। दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। दोस्तों, इसके मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा जो इसका सबसे बड़ा उपयोग है वो है बालों के लिए। दोस्तों, आपने क्या करना है कि इसको बालों में यूज़ करने के लिए इसके पत्तों को तोड़ लेना है, पत्तों की चटनी बनानी है और उस चटनी से रस निकालना है। किसी कपड़े में निचोड़ लेना है या किसी भी तरीके से आपने निचोड़ के उसका रस लगाना लगाना है अपने सिर पे, बालों में, बालों की जड़ों में आप अच्छे से लगाइए, जिससे कि आपके बालों में जो भी डैंड्रफ या सिकरी या किसी भी तरह की जो या आपके बालों की जड़ें जो है कमज़ोर पड़ चुके हैं, उनको मजबूत करने का काम करेगा। क्योंकि जब आपके डैंड्रफ और जूँ वगैरह नहीं रहेंगी तो आपके बाल जो है ऑटोमेटिक ही मजबूत होने स्टार्ट हो जाएंगे। दोस्तों दोस्तों त्वचा के रोगों के लिए बहुत ही उपयोगी है। यदि आपको किसी भी प्रकार की खाज खुजली होती है और आप जो है इसके पत्ते को चटनी बनाइए और खुजली वाली जगह पर यूज़ कीजिए। नेक्स्ट आपको दोस्तों, यदि आपको पीलिया रोग है तो पीलिया रोग में ये बहुत ही उपयोगी है। आपने कैसे यूज़ करना है, आप इसका चार पाँच से दस एम एल जूस निकालिए, पत्तों का रस निकालिए, उसमें आप इसके फूल को भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि फूल जो है इसका फल जो है वो भी बहुत उपयोगी है। इसके फल को भी ऐड कीजिए और गन्ने के रस में मिलाइए सुबह सुबह और खाली पेट और पी लीजिए। फिर देखिए दोस्तों, आपका पीलिया जो है पाँच से सात दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगा। दोस्तों, आगे मैं आपको, यदि आपको घुटनों में या कहीं पे दर्द है तो आपने क्या करना है, तो आपने इसका रस निकालना है, पत्तों का रस निकालने के बाद या पत्तों को ही सरसों के तेल में पकाइए और उसमें एक लहसुन डालिए और उसको पकाइए। दोस्तों, जब तेल आधा रह जाए तो उसको जो आपने घुटनों की मालिश कीजिए और उसको ऊपर से गर्म पट्टी बांधिए। रात को आप कीजिए, सुबह आप गर्म पट्टी खोल दीजिए तो आपका घुटनों में पूरा आराम मिलेगा। दोस्तों, यदि आपके पथरी की समस्या है दोस्तों, पथरी की समस्या के लिए भी यह जो है भृंगराज जो है, पीला भृंगराज बहुत ही रामबाण है। आपने यूज़ कर से करना है दोस्तों। आपने इसको यूज़ करना है कि आप जो है इसका जूस निकालना है। जूस को आपने नींबू के रस में मिलाना है। इसका पाँच से दस एमएल या थोड़ा आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, क्योंकि इसका कोई नुकसान नहीं है। आपने उसमें नींबू का रस मिलाना है और नींबू के रस के साथ आप उसको सुबह सुबह खाली पेट पाँच से सात दिन यूज़ कीजिए और आपको हंड्रेड परसेंट आराम मिलेगा। दोस्तों, यदि आपके कहीं शरीर में दर्द रहता है तो उसमें भी आप इसका जो है पत्तों को सुखाकर भी आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, आप आपने मेरी वीडियो को देखने के लिए अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। जैसे आप मेरी वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जो है आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और दोस्तों, मेरी वीडियो देखने के लिए आप सब लोगों का धन्यवाद। मेरे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। आपका धन्यवाद।